हेलो बच्चों, आपका स्वागत है MISSION JAMIAN YouTube channel पर। आज हम रीजनिंग के घड़ी पार्ट को समझेंगे जो कि डी. El. Ed में आए हुए पेपर से लिए गए हैं, और हम जानेंगे इन क्वेश्चन को किस तरह सॉल्व करना चाहिए और कौन-कौन से question jamia D. El. Ed entrance exam में पूछे गए हैं, तो उसको आज हम सॉल्व करेंगे। आइए समझते हैं अच्छे से। जैसे कि हमें पहले फॉर्मूला देख लेते हैं, कोण निकालने तरीका। अब कोण क्या होता है, जैसे कि ये 12 से 1 है, 12 से 1 पे, तो ये होता है 30 डिग्री का कोण। एक कोण हमारा 30 डिग्री का होता है, तो यही होता है कोण। टोटल कितने, 12, तो हमारा टोटल कोण पूरा कितना हो गया, 12 इंटू तीस, तीन सौ साठ डिग्री का हमारा कितना है पूरा कोण हमारा तीन सौ साठ डिग्री का है, हमारा 360 डिग्री का है। अब हम इसको जानते हैं कोण कैसे निकालते हैं। कोण निकालने का सबसे फॉर-, फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर्मूला है एच यानी आवर इंटू थर्टी माइनस इलेवन पॉइंट टू मतलब इलेवन अपॉन टू और इंटू मिनट। समझ में आ गया आपको? H into thirty minus eleven upon two into minutes, ये होता है हमारा कोण निकालने का तरीका है। घड़ी, इसमें हम कोण निकालते घड़ी का। अब हमारे इसी प्रकार एक और इसमें, अ, मतलब नेक्स्ट ये भी पूछा जाता है कि ये तो हो गया हमारा कोण के द्वारा हमारे घड़ी में टाइम बताने का तरीका होता है कि हम इस समय अगर आठ बज के दस मिनट हो रहे तो कितने डिग्री पर कोण हो रहा, तो ये, ये बताता है इस फॉर्मूले से। और हम इसमें एक और चीज़ और जानेंगे, जैसे कि इसमें एक और मिरर होते हैं, दर्पण मिरर, दर्पण यानी मिरर इमेज। अब मिरर इमेज निकालने के लिए क्या फॉर्मूला होता है, 12 से यानी 12 से हम डायरेक्ट माइनस कर तो सकते नहीं, जैसे कि हम 12 से मान लो हमें तीन फोर्टी माइनस करना, मतलब तीन बजे चालीस मिनट है, तो हम ये नहीं निकाल पाएंगे, इसलिए हम इसे किस तरह लेते हैं देखिए आप, हम 12 से यानी 11 को हम 11:60 मान सकते हैं, क्योंकि एक आवर में 60 मिनट होते हैं, मान सकते हैं ना हम ग्यारह पॉइंट सिक्सटी यानी एक आवर में 60 मिनट में से माइनस करना। अब मिरर इमेज का क्या होता है, जैसे कि हमें दे दिया गया तीन बज के बीस मिनट हो रहे हैं दर्पण में देखा गया तो यानी मिरर में, तो उसका वास्तविक टाइम कितना होगा, तो हम 12 से, पर ये तो 20 है तो इसे तोड़ना होता है, तो इसे इलेवन टू पॉइंट सिक्सटी से इन्हें हमें माइनस करना होता है, तो कितना आ जाएगा फोर्टी डॉट और एट, यानी कि एग्जैक्ट टाइम कितना हो रहा है हमारा आठ बज के चालीस मिनट हो रहा है। तो ये हमारा क्या होता है मिरर इमेज, यानी दर्पण में हमें इस तरह से निकालना होता है। आगे हम क्वेश्चन द्वारा समझेंगे कि किस तरह करना है। अभी मैं इनके फॉर्मूला बता रहा हूँ जिन्हें आप ध्यान में रखना, आगे क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे।
अब इसी तरह नीचे आ जाइए वाटर इमेज। वाटर इमेज में क्या होता है कि हम अट्ठारह बाई तीस से माइनस करते हैं किसी भी, मतलब जितना टाइम हो रहा है उतने टाइम से। अट्ठारह बाई तीस से माइनस करना है जितना टाइम हो रहा है। ये अठारह माइनस थर्टी, अठारह पॉइंट थर्टी से माइनस करना। जैसे कि मान लीजिए तीन बज के तीस मिनट देखा गया है तो कितना आएगा देख लीजिए, तीस का तीस जीरो पॉइंट अठारह तीन यानी पंद्रह। पंद्रह कितना कहते हैं हमें पता है, तीन बजे को कहते हैं हम जी, एग्जैक्ट पंद्रह हम तीन बजे को कहते हैं। आप समझ रहे हैं इसे। चलिए हम आगे आप क्वेश्चन सॉल्व करते हैं कि किस तरह से क्वेश्चन सॉल्व होंगे। आ जाइए। यदि दर्पण में घड़ी का प्रतिबिंब चार बज के दस मिनट दिखाई देता है तो सही समय क्या होगा। अब आप देख सकते हैं चार बज के दस मिनट दिखाई दे रहा है, पर हमें क्या करना बारह से, तो बारह को हमने ग्यारह साठ ले लिया, माइनस फोर इंटू टेन कर दिया, तो कितना जीरो तो जीरो, छः का वन या पाँच, ग्यारह में चार या सात, तो सात बज के पचास मिनट। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, सात बज के पचास मिनट। अब हम देखते हैं नेक्स्ट, समझ में आ गया। अब हम देखते हैं नेक्स्ट। अब नेक्स्ट इसमें यह बताया गया है कि एक दर्पण में घड़ी के नौ बजकर तीस मिनट हुए हैं, घड़ी में वास्तविक समय क्या है। अब वही सेम फॉर्मूला दर्पण का यानी वाटर इमेज का हमें वो लगाना फॉर्मूला, तो ग्यारह साठ माइनस नौ तीस, तो कितना आ गया दो बज के तीस मिनट। देख लेना, तीस में से जीरो से जीरो, छः का तीन तीस, और नौ में ग्यारह में से नौ गया तो दो। तो अब हमें देखना दो तीस जिसमें हमारा ऑप्शन ए में है, तो इट्स राइट आंसर। अब आप लोग समझ में आ गया। अब आगे चलते हैं। अब देखिए एक दर्पण में घड़ी का समय नौ बजकर तीस मिनट हुए हैं, तो घड़ी में वास्तविक समय क्या होगा। अब ये हमारा दो हज़ार उन्नीस था, दो हज़ार अट्ठारह था। कई बार ऐसा होता है जब क्वेश्चन पेपर जो हमारे आते हैं तो उसमें रिपीट क्वेश्चन भी आ जाते हैं, तो इससे टेंशन नहीं लेना कि रिपीट क्वेश्चन भी आ जाते हैं, तो हमें बस सेम तरीके से बस याद रखना है किस तरह करना है। और कई बार चांसेस होता है कि क्वेश्चन सेम मिल जाए पेपर में, हमेशा नहीं लेकिन कई बार मिल जाते हैं सेम क्वेश्चन और सेम नंबर मिल जाते हैं, रीजनिंग में ऐसा हो जाता है कभी-कभी। अब देखिए इसमें चार बजकर बीस मिनट पर दोनों सुइयां के बीच कितने डिग्री का कोण होगा। अब मैंने आपको बताया था कोण बनाने का फॉर्मूला एच इंटू तीस माइनस इलेवन पॉइंट टू, अब मतलब eleven upon two into minutes. तो अब मैंने फॉर्मूला लिख दिया जो मैंने आपको शुरू में बताया था।
ये फॉर्मूला आ गया। अब देखिए चार यानी घंटे का सुई है ये, तो चार into three thirty minus eleven upon two into twenty. अब चार इंटू तीस करने कितना हो जाएगा, एक सौ बीस। अब टू से बीस को काटेंगे तो कितना बचेगा, दस। अब eleven into ten equal to one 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 zero, तो एक सौ बीस में से माइनस होगा एक सौ दस, तो कितना होगा दस। तो इससे कितना डिग्री बन गया, दस डिग्री, इसका आंसर आ जाएगा। आप इसी तरह इसे मतलब सॉल्व कर सकते हैं और ये काफ़ी आसान है। अब इसमें देखो, पहले मैंने घड़ी में आपको समझाया था कैसे करना कि ये डिग्री तीस का है, आपको तीस तीस लेके वो चलना है। ये अंत में जाते जाते आपका पूरा तीन सौ साठ डिग्री का बन जाएगा। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए ये वीडियो, और उम्मीद करते हैं कि आपको अच्छा लगा हो। आपको उम्मीद करते हैं जितना हो सके उतना लाइक कीजिए, उतना सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और अपने दोस्तों को दीजिए जो jamia की तैयारी कर रहे हैं डी. El. Ed की।